नमस्कार, मैं हूं रिया, आप देख रहे हैं Today24 News. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
मुखबिर सूचना मिली कि कुछ शातिर किस्म के अपराधी चार पहिया गाड़ी से लोटन सिद्धार्थ नगर की तरफ से भारी मात्रा में चोरी के आभूषण लेकर जा रहे हैं। इस सूचना पर सभी अधिकारी सोना पिपरी घाट के पास एसएसबी रोड पर आने जाने वाले सभी वाहनों की चेकिंग करने लगे। कुछ समय पश्चात एक सफेद रंग की स्कॉर्पियो गाड़ी आई, जिसको पुलिस टीम द्वारा रोकने का इशारा किया गया तो चालक द्वारा पुलिस वालों को कुचलने की नीयत से गाड़ी की रफ्तार तेज कर दिया गया, जिससे चालक अनियंत्रित होकर सड़क के किनारे पुलिया में टकरा गया। बदमाश वाहन से उतरकर पुलिस टीम पर फायर कर दिए। पुलिस पार्टी द्वारा भी सड़क के किनारे गड्ढे में अगल बगल छिपकर आत्मरक्षा जवाबी दो राउंड फायर किया गया तो एक बदमाश के पैर में गोली लगी तथा एक बदमाश भागते वक्त गड्ढे में गिरकर घायल हो गया। दोनों घायल बदमाशों को वहीं दबोच लिया गया।
थाना कोल्हुई क्षेत्र में 22 जनवरी के कार्यक्रम के दृष्टिगत संयुक्त रूप से चेकिंग की जा रही थी। स्थानीय police team, SOG team, स्वाट टीम के द्वारा संयुक्त रूप से चेकिंग की जा रही थी। इसी दौरान मुखबिर के द्वारा सूचना दी गई कि शोहरतगढ़ सिद्धार्थनगर जनपद में एक चोरी हुई है, जिसके अभियुक्त माल के साथ में कोल्हुई क्षेत्र में बढ़ रहे हैं। इस सूचना पर तत्काल संयुक्त टीम के द्वारा सघनता के साथ में चेकिंग लगाई गई। चेकिंग के दौरान अभियुक्तों के द्वारा पुलिस टीम पर हमला किया गया, जिसमें जवाबी फायरिंग में उल्फत को गोली लगी है, जिसे उपचार हेतु हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया गया। दूसरे अभियुक्त को भागते हुए चोट लगी है, उसे भी उपचार हेतु एडमिट करवा दिया गया है। उल्फत गोंडा का रहने वाला है। इनसे जो बरामदगी हुई है वो तेरह किलो चांदी चोरी की, इसको स्कॉर्पियो और साथ में चार मोबाइल और एक टीवी बरामद हुई है। इस संबंध में सिद्धार्थनगर टीम को भी अवगत करा दिया गया है। अग्रिम विधिक कार्रवाई अमल में लाई जा रही है।